नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल Telly Khazana में। जय श्री राम। दोस्तों, अगर बात की जाए बिग बॉस के इस आखिरी आखिरी वोटिंग की, जो कि मिड वीक इविक्शन के लिए है, जहां पे लोग जो हैं, जो छह लोग हैं, उनमें से सिर्फ एक जाएगा और पांच लोग आगे बढ़ेंगे। तो फाइनली उसके बारे में एक बड़ी अपडेट। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, कर लीजिए। मेरा दूसरा चैनल राहुल भोज कॉमेडी है, कमेंट सेक्शन में लिंक भी पेस्ट कर दिया है, जाइए जाकर ढेर सारा प्यार बरसा दीजिए, उसे भी सब्सक्राइब जरूर करें। तो हम सबको पता है कि छह लोग घर से बेघर होने के लिए इस हफ्ते नॉमिनेट हो चुके हैं। ये आखिरी nomination है और आपको बताना चाहता हूं कि मिड वीक जो है एक का पत्ता कट जाएगा, जो कि मोस्ट प्रोबेबली ट्यूसडे के दिन होने वाला है, या, या हो सकता है मंडे को ही हो जाए, मतलब कि आज के दिन ही हो जाए। लेकिन आप सभी दर्शकों को बताना चाहता हूं कि ये जो वोटिंग है इसमें जिस तरीके का जोर लगा है, ओ my God, देख के लिटरली दिल खुश हो गया है। और जो हमने एक्सपेक्ट किया था वैसा ही जनता कर रही है। गुप्तचरों ने वोटिंग मेरे हाथ में पकड़ा दी है और मैं आपको बताऊंगा एग्जैक्ट कौन है। तो दोस्तों, सबसे पहली और मेजर इंपॉर्टेंट बात, लास्ट पोजीशन पे बने हुए हैं और कोई नहीं बल्कि विक्की भैया। जी हां, विक्की भैया लास्ट पोजीशन पे बने हुए हैं और टॉप सिक्स में वो सिक्स पोजीशन पे बने हुए हैं, तो डेफिनेटली उनके जाने के चांसेस हैं। और उनसे ठीक एक ऊपर पांचवें रैंक पे दोस्तों और कोई नहीं बल्कि हैं अरुण शेट्टी। ऐसा लग ही रहा था दोस्तों, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद हो सकता है गेम जो है वो अरुण का हो जाए और विक्की जो है आगे जाए, क्योंकि खेल में कंट्रीब्यूशन की अगर बात की जाए तो डेफिनेटली अरुण भैया का खेल जो है एज कंपेयर टू विक्की भैया वो थोड़ा सा लो रहा है। वो इधर बचते बचाते छुपते छुपाते जो है पहुंच गए और इनफैक्ट वीकेंड के बारे में भी सलमान साहब ने ये बड़ी बात बोली थी। इसके साथ साथ दोस्तों उसके ठीक एक ऊपर चौथी पोजीशन पे बैठी हुई हैं मन्नारा चोपड़ा, यानी कि बारबी हांडा। तो मनारा जो है वो चौथी पोजीशन पे बैठी हुई हैं दोस्तों, और देखना ये होगा कि क्या वो, क्योंकि वो Ankita से जो कि थर्ड पोजीशन पे बैठी हुई हैं उस पे काफी ज्यादा जो है ऊंच नीच है चल रही है, मतलब उन्नीस बीस उन्नीस बीस चल रही है टक्कर। तो let's see, देखते हैं कि बारबी हांडा जो है पीछे जाती है या ऊपर आती है, पता नहीं। Ankita पीछे जाती है ऊपर आती है, पता नहीं। वहीं आप लोगों को बता दूं तो सेकंड पोजीशन पे और कोई नहीं बल्कि जो बिग बॉस में डे वन से बिग बॉस का चहेते रहे हैं और बिग बॉस ने जिन्हें कन्फेशन रूम में बुला बुला के बुला बुला के काफी अच्छा कंटेंट दिया है, तो वो हैं, बोले तो अपना मुनव्वर फारूकी। जी हाँ, मुनव्वर फारूकी दूसरी पोजीशन पे बने हुए हैं। और दोस्तों आपको बताना चाहता हूं कि नंबर वन पे अभिषेक हैं एंड I swear जो मतलब जिस तरीके का इनका गैप है ज्यादा नहीं है। अगर अभिषेक ट्वेंटी है तो मुनव्वर जो है वो अट्ठारह पे है, अगर अभिषेक पचास है तो मुनव्वर जो है वो फोर्टी सेवन फोर्टी एट पे चल रहा है। तो देखना बड़ा इंटरेस्टिंग हो जाएगा गेम। टॉप सिक्स में से कौन इविक्ट होगा ये देखना बड़ा मजेदार रहेगा। लास्ट टाइम तो हम सबको पता है कि कौन आउट हुई थी, निमृत जी आउट हो गई थी और वो एक्चुअली में वोटिंग में काफी पीछे थी। तो अगर इस बेसिस पे देखा जाए तो मुझे ऐसा लगता है कि विक्की भैया होंगे, लेकिन अगर कंट्रीब्यूशन और खेल के हिसाब से देखा जाए तो भाई अरुण भैया बने हुए हैं। आपको क्या है कहना, कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलता हूं और खबरें आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा। Bye bye.